इलेक्शन के उपरांथ सामग्री आपको वापस करनी है जहां से वित्तन किया गया था वहां से सामग्री वहाँ पर वापस भी करनी है आपको लेकिन जैसे कि आपको बताया गया है कि सामग्री तीन जगे से मिल रही है लेकिन बी आई टी की सामग्री और सेज भाहर दोनों की सामगरी सेज बाहर में ही जमा होनी है सबी विधान सभा की सामगरी सेज बाहर में जमा होगी हमारे हर विधान सभा के हिसाब से काउंटर बने होंगे और किस काउंटर पे कौन सा मद्दान दल आके अपनी सामगरी जमा करेगा पहले ये सुनिश्यत कर लीजिए और सुनिश्यत होने के बाद आप अपनी सामगरी को 6 सेट में बाट के लाए हैं तो वो सेट लाना बहुत जरूरी है कि अगर वैसे सेट नहीं लाएंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है यही बात ठीक है कि हमारे पीटा से अंतिकारी जो हैं वो सुवे साड़े 5-5 बेजे से लेके साड़े 13-14 घंटे काम कर रहे हैं और आप समगरी जब प्राप्त कर रहे हैं तो आप उनकी मानसिक इस्थिती को समझ सकते हैं तो उनसे आपको बली शानिलिता के साथ भिवार करना है अगर किसी जी कमी है तो बहुत ही समान चन्दक तरीके से उनको बताना है कि आप इस चीज को पूरा कर दीजे तो आईए हम वो सेट दिखते हैं जो सेट 6 सेट बनाए गए हैं सबसे पहले सेट में आते हैं हमारी तीनों मशीने CU, BU और VPAT बहार से ये सब सील रहते हैं ये देख रहा है सब सील रहते हैं इन सील को आपको चेक करना है कि उसी केंद से सम्मंदित हैं जिस केंद की समगरी जमा हो रही है इसके साथ साथ आपको सेट 1 में तीनों मशीनों के साथ आपको एक बड़ा लिफाफा मिलेगा जिसका करमांग एक बटी एक होगा, उसके अंदर तीन छोटे लिफाफे होंगे, तो उन तीन छोटे लिफाफे के लिखा लिखा लिए, सब छोटे लिफाफे खुले आएंगे, जैसी आप बड़ा लिफाफा एक खुलते हैं, आप उसके अंदर तीन लिफाफे में लेंगे, सारते पहले नंबर के लिफाफ़ा जो है जिसका एक पटे दो इसमें कर्मांग लिखा होता है वो हमारा मतपत्र लेखा ये दो प्रतियों में वो आपको जमा कर रहा है आप उसको चेक करेंगे उसमें देखेंगे उसके चभी बिंदू बिंदू करमांग एक बिंदू करमांग दो और लास्ट में बिंदू करमांग साथ में मेल खाती हुई मिल रहा है कि नहीं कुल उत्ते वोट हैं कि नहीं और ये चेंज नहीं होगा क्योंकि इसकी एक प्रति हम अभी करता को देते हैं आता है इसमें कोई भी परिवर्तन आपको नहीं करना है उसको checklist कर लिजिए दो प्रतियों में हैं एक प्रतिय को डाल के अगर सही है तो एक प्रतियों डाल के machine के साथ बेजिए और एक प्रतियों को अपने पास अंग्रिज कीजिए ये बाद में सम्विख्षा के लिए चली जाएगी दूसरा इसमें लिफावा जो है जिसमें लिखा होगा एक बट्टे तीन वो हतार PITAS की अंतिकारी की रिपोट जो की तीन होती है पहली रिपोट है मौकपोल की रिपोट दूसरी रिपोर्ट हो सकता निरंग हो यह तब बनी जाती है जब कि हम बैट्री चेंज करते हैं और जहान दीजेगा इसमें कि हम बैट्री चेंज करते हैं तो हम बैट्री सेक्शन खोलते हैं बैटिरी स्टेक्शन खुलने के बाद हम उसमे अपना एडर्स टेक लगाते हैं इसके पहले जो एडर्स टेक लगा होता तो वो आरो के दो ड़ाए जाता था अब एडर्स टेक पीटा से अधिकारी लगा रहा है ऐडर्स टेक आपने किस क्रमांग कॉप्यों किया उसका उल्ल लिखा होता है मैंने close button दबा दिया है अभी करता हो के sign रहते हैं तो यहाँ आप उनको check कर लेना है ताकि close button दबाए उनको फिर याद आ जाता है यह आपका एक लिफाफा हो गया दूस्ता लिफाफा जो है वो हमारा समविक्षा का लिफाफा होता है सेट होता है जिसके command बड लिफाफा जाता है पहली सबसे बड़ी important सामगरी है वो है मद्दाता register 17 का जो कि बहुत महत्पूर होता है 17 का register उसमें आपको मिलेगा दूसरा होता है इस पीठा सी अंथिकारी की diary जो कि बहुत महत्पूर होती है सब खुली आती है लेकिए पीठा सी अंथिकारी का मद्द आता रिजिस्टर हमेशा सील होके आएगा चप्रा सील होके आएगा केंदर से ही और पीठा से अंधिकारी की डाइडिक खुली आएगी जिसकी दो प्रतियां होती है एक प्रति उसी लिफाफे में चेक करने के बाद रखेंगे और दूसरी प्रति आप कंप्यूटर सेक्टर भीजेंगे रिकाट करने के लिए तीसरी इसमें बहुत इंपॉटन चीज होती है वह है विजिल शीट तो विजिल शीट में अक्सा देखा गया है कि विजिल शीट को हमारे पीठा से अंधिकारी ब्लैंक लेके आते हैं और यह विजिल शीट दो जगे होती है एक पीले रं इसके पास तीन चावार आता उसका भी हवाला वह नहीं देते हैं तो इसकारण से वाद में विसंगती पैदा होती है कि उसमें कोई ही नहीं गया आते है उसका आवश्रक रूप से देखें चेक करें और भरवा लें विजिल शीट को चौती चीच इसमें जुड़ी गई है वह है अन्थे और अश्रक व्यक्चियों के साथियों की गोष्णा और उनके द्वारा आपके द्वारा बनाएगी सूची इस सूची को देख लें जी समविक्चा सूची हो गई यह सबी चीजे खुली आएंगी इनको सील भी नहीं करना है समविक्चा के समय उनको एज़ि स्वादिक सेट्स का मतलब सैचिटरी ऑन्वलफ कहलाता है या पर्नित लिफाफे कहलाते हैं इस में टोटल छे लिफाफे हैं एक बड़ा लिफाफा जिसका क्रमांक 1 बटे-1 है उसके अंदर 5 लिफाफे रहते हैं जिसका 3 बटे-2 3 बटे-3 3 बटे-4 3 बटे-5 और 3 बटे-6 आपको खोल के नहीं देखना है, बड़ा लिफाफा खुला रहा है, उसके अंदर ये पांट लिफाफे लिकलने चाहिए, सबसे पहरा लिफाफा है, आपका निर्वाचा नामवली की चिन्नित पिल्ची का लिफाफा, दूसरा लिफाफा उसमें लिख लेगा आपका, ये 17B, अगर उस केंद पर टेंडर वोट हुए हैं, तो उसका लिफाफा, अगर टेंडर वोट होंगे तो उसकी संक्या लिखेगा, नहीं होंगे तो निरंग करके उसको अवश्व भार के रखना है, तीसरा इसमें जो लिफाफा है, वो बचे हुए टेंडर वोट ये मत पत्र, उ यह परनियत लिफाफ़ा नहीं है पांचवा लिफाफा जो हमारे बड़े लिफाफ़े बुरे रंग का होताओ है पांचवा लिफाफा और शटवा लिफाफा नीले रंग का होता है इन लिफाफे में सामगरी लिखी होती है कि इन सामगरी को इसमें रखना है तो सामगरी उसमें रखे लिए इसमें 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 खास हो देख लिए आपको मांगना है क्योंकि इसमें पूरी सामगर में कहीं सुविन्नक चिन का और पीतल की सील का और लेक नहीं किया गया है तो इसलिए सुविन्नक चिन और पीतल की सील को अवश देख लें कि वो जमा की है कि नहीं यह महत्पून है कि सुविन्नक चिन हमारी नंबर आइटम है और वो पिठा से अंतिकारी की सील भी खेलाती है अज़के उसको अब शुरूप से ले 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 और लेने के बाद उस पर रख दे दूसरा आपको वहाँ ये भी चेक करना है जो बहुत ही महत्पूर्ण है क्योंकि हमने सबी पिठा से अंतिकारी को बताया है कि चुनाले को अपरांत वी पैट से उसकी बैटरी को लिका लिया जाए उस बैटरी को लिका के कागज में रैप करके पाँचवे लिफाफिक अंदर पाँवे उसकी इंदर डालके देदे या अलग से दे वो आपको बैटरी भी लेनी है तो इस तरीके से आप पूरी सामगरी वापस लेंगे और हमारे पीटा से अंधिकारी सारी तैयरी को साथ आएंगे तो पांस से दस मिट में के अंदर हम पूरी सामगरी ले लेंगे और उनको भी परिशानी नहीं होगी आपको भी परिशानी न लेकिन वो उस दिन 13-13 कि काम करते हैं तो दौनों को एक सामंजस बनाके रखना हैं मैं मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस तरीके सामगरी प्राप्त करेंगे और किसी उतरीकी अर्चन होने पर उपस्तित मास्टर टेनर से संपक्ष स्तापिद करेंगे धन्यबाद